Hello Dosto, आपका स्वागत है ट्रेंडिंग टेक के इस नए एपिसोड में। आज का एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इस एपिसोड में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग टेक न्यूज़। तो इस एपिसोड को आप लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ गूगल की एक नई अनाउंसमेंट की, एक नई टेक्नोलॉजी या एक तरीके से कहिए एक नया फीचर गूगल ने अनाउंस किया है, tone transfer. जी हाँ, गूगल ने tone transfer अनाउंस किया है और इसका क्या मतलब है, क्या ये टेक्नोलॉजी है, वो मैं आपको बता देता हूँ। tone transfer में बेसिकली आप अपना वॉइस रिकॉर्ड कर सकते हैं और उस वॉइस को, यानी कि आपकी जो आवाज़ है उसको अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट्स जैसे कि बांसुरी, फ्लूट, सैक्सोफोन वगैरह अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट में आप अपनी वॉइस को कन्वर्ट कर पाएंगे यूजिंग मशीन लर्निंग। गूगल ने इसी से मिलता जुलता कुछ एक एक्सपेरिमेंट लॉन्च किया था पंद्रह अगस्त के आसपास, जहां उन्होंने लोगों को बोला था आप अपनी वॉइस में जो है राष्ट्रगान रिकॉर्ड करेंगे और उसको वो अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट में चेंज करेंगे। तो वहां से उन्होंने काफ़ी सारा सैंपल डेटा भी कलेक्ट किया था। तो कोई भी काम गूगल बिना मतलब के नहीं करता है। सो google tone transfer आप अभी एक्सपेरिमेंट के तौर पर अवेलेबल है और आप भी चेक कर सकते हैं। बड़ा ही इंटरेस्टिंग एक तरीके का ये वेबसाइट है, आप जाकर जरूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर आप अपनी वॉइस को एक तरीके से आप कुछ भी गाएंगे, कुछ भी रिकॉर्ड आपने किया हुआ है सॉन्ग या कोई रिकॉर्डेड आपके पास ऑडियो है, उसको आप अपलोड करेंगे, ये मशीन लर्निंग यूज करके अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट में इस वॉइस को चेंज कर देगा। तो ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग इवेंट अपने आप में है। यहाँ मैं बता दूं, गूगल ने इसके लिए differentiable digital signal processing technology use किया है, जो मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करेगी। गूगल की एक मेजेंटा रिसर्च टीम है जिसने ये पूरा प्रोजेक्ट बनाया है। हालांकि डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग का नाम सुनते ही अगर आप में से कोई इंजीनियर है तो ज़रूर उसे घबराहट होने लगी होगी, लेकिन ये यूज़ करने में काफ़ी आसान है। अभी आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो इसका यूआरएल है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। और मैं आपको बता देता हूँ, अभी मैं इसे एज पर यूज़ कर रहा हूँ, क्रोम पर वेब जीएल का कुछ इशू आ रहा था तो यहाँ पर मैंने इसे माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर में यूज़ किया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जाकर आपको let's play पर क्लिक करना है। Let's play पर ऐड your own पर आप क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपकी डिवाइस कंपैटिबिलिटी चेक होगी। अभी फिलहाल रिकॉर्ड पर बटन पर आप क्लिक कर सकते हैं या अपलोड पर क्लिक कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, अभी सिर्फ आप पाँच से पंद्रह सेकंड तक की क्लिप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, उससे ज़्यादा की क्लिप को ये ट्रिम कर देगा। आप ज़रूर इसे यूज़ करके बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। मैंने इसे ट्राई किया है और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मैंने अपनी वॉइस थोड़ी सी रिकॉर्ड की और उसके बाद अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट में इसे प्ले किया, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग अपने आप में ये चीज़ है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं google hold for me feature की। गूगल ने अभी 30 सितंबर को अपने जो दो नए फ्लैगशिप फोन लॉन्च किए हैं, पिक्सल 5 और पिक्सल 4a 5G, वहां पर उन्होंने एक टेक्नोलॉजी या एक तरीके से एक फीचर का अनाउंसमेंट किया था जो अभी सिर्फ एक्सक्लूसिव टू पिक्सल फोन है, that to सिर्फ यूएस के लिए, जहां पर hold for me feature मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा। हो सकता है आपने इसके बारे में सुन लिया हो, लेकिन फिर भी मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा तो मैंने सोचा आपके साथ इसे शेयर करूं। hold for me feature में क्या होगा, अभी क्या होता है कि आप अगर किसी को हम कॉल करते हैं बैंक में या किसी कस्टमर केयर पर कॉल करते हैं तो वो लोग अगर हमें होल्ड पर डाल देते हैं तो हमें कॉन्स्टेंटली उस कॉल को सुनना पड़ता है कि कब सामने वाला बंदा है, जो भी कस्टमर केयर रिप्रेजेंटेटिव है वो ऑफ होल्ड जाए और एक हम कहीं अपनी जो कन्वर्सेशन है वो मिस ना कर दें। और वैसे भी इंडिया के अंदर एक कस्टमर केयर रिप्रेजेंटेटिव को पकड़ना किसी भी कंपनी के फ़ोन पर बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि पहले आईवीआर पर जाता है और बड़े सारे ऑप्शन दबाने के बाद आप बड़ी मुश्किल से कस्टमर केयर रिप्रेजेंटेटिव तक पहुंच पाते हैं।
इस टेक्नोलॉजी में क्या होगा कि जैसे ही आप गूगल फोन ऐप पे टेक्नोलॉजी अवेलेबल होगी या ये फीचर अवेलेबल होगा, गूगल फोन ऐप पर जैसे ही आप कॉल करेंगे वहां पर एक hold for me का ऑप्शन आ जाएगा। hold for me पर वो जो है आपका फ़ोन आपके लिए एक तरीके से गूगल फ़ोन, आप गूगल आपके लिए सॉफ्टवेयर यूज़ करके उसको कॉल को होल्ड पर जाएगा और जैसे ही वहाँ से सामने से जो रिप्रेजेंटेटिव है वो ऑफ होल्ड जाएगा, उसको एक तरीके से फ़ोन पर आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि अब आप कॉल में वापस जा सकते हैं, कॉल को पिक कर सकते हैं। साथ ही साथ जो दूसरी तरफ बंदा होगा, जो दूसरी तरफ इंसान होगा, उसे भी बताया जाएगा कि कॉल रिकॉर्ड हो रही है और उस पूरी रिकॉर्डिंग की ट्रांसक्रिप्ट यानी कि वर्ड्स में वो आपको स्क्रीन पर चलती हुई दिखाई देगी। आपको मैं अपनी स्क्रीन पर भी दिखा देता हूं कुछ किस तरीके से आपको पूरी टेक्नोलॉजी दिखाई देगी। यहाँ आप देख सकते हैं hold for me का ऑप्शन दिखाया है गूगल ने एक एग्जांपल के तौर पर किस तरीके से काम करेगा। आप कॉल को होल्ड पर डाल सकते हैं और जो कॉल पीछे चल रही होगी उसकी ट्रांसक्रिप्ट भी स्क्रीन पर चल रही होगी और जैसे ही जो रिप्रेजेंटेटिव है होल्ड हटेगा, आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा, एक अलर्ट आ जाएगा और आप कॉल दोबारा से ज्वाइन कर सकते हैं। मैं फिर से बता दूं, ये फीचर अभी इंडिया में नहीं अवेलेबल है और किसी और फोन पर भी नहीं है, सिर्फ एक्सक्लूसिव टू पिक्सल 5 और फोर ए फाइव जी है और अभी सिर्फ यूएस में है, लेकिन बड़ा ही इंटरेस्टिंग अपने आप में फीचर है। अब देखना होगा कि इसे गूगल कब इंडिया में लॉन्च करता है। तीसरा एक टेक अपडेट जिसकी मैं आपसे बात करने वाला हूं वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग आपको ना लगे, लेकिन उसका हमारी मेंटल हेल्थ पर बहुत इफेक्ट पड़ता है। और गूगल ने अभी अपने नए जो फ़ोन लॉन्च किए हैं उसमें ही ये उन्होंने अनाउंसमेंट की है, उससे रिलेटेड ही गूगल अब सेल्फी में कोई भी फिल्टर बाय डिफॉल्ट इनेबल नहीं करेगा। दोस्तों, सुनने में बहुत ही आपको लगेगा कि ये क्या फालतू की बात है, या हो सकता है आपको लगे कि ये फीचर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब से चाइनीज़ मार्केट की एक तरीके से इंडिया में फ्लड किया है ऑल ओवर द वर्ल्ड, वहाँ पर इतना हैवी ब्यूटी फिल्टर वो लोग यूज़ करते हैं और उसका जो है इंपैक्ट, नेगेटिव इंपैक्ट आपकी मेंटल हेल्थ पर पड़ता है। और गूगल ने रिसर्च भी करी है, इनफैक्ट जो आपके एंड्रॉइड फोन पर 70% फ्रंट कैमरा से फोटो लिए जाते हैं, सेल्फीज ली जाती हैं और सेल्फीज पे जो ये ब्यूटी स्टिकर्स होते हैं, जो ब्यूटी मॉडिफिकेशंस होते हैं, इनका बहुत ही आपके माइंड पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, गलत ब्यूटी बेंचमार्क सेट करते हैं। तो गूगल ने डिसाइड किया है आने वाले समय में गूगल अपने फ़ोन पर, यानी पिक्सल 5 से लोग शुरू कर रहे हैं, 5 और फोर ए फाइव जी में बाय डिफॉल्ट कोई भी फिल्टर इनेबल नहीं होगा। आप चाहे तो फिल्टर इनेबल कर सकते हैं, लेकिन बाय डिफॉल्ट कोई फिल्टर इनेबल नहीं होगा। आप जैसे हैं वैसे ही आपको आपके सेल्फी कैमरा में दिखेंगे, कोई फेक इमेज आपकी नहीं होगी और ना ही आपकी मेंटल हेल्थ पर इससे इंटर कोई इंपैक्ट आएगा। तो ये मैं फिर से बोल रहा हूँ, हो सकता है आपको अभी इतना इंटरेस्टिंग ना लग रहा हो, बट लॉन्ग टर्म इंपैक्ट इसका बहुत है और ये बहुत ज़रूरी एक, एक स्टेप था जो एक गूगल जैसे टेक जाइंट को लेना चाहिए था और उन्होंने लिया है। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो टेक न्यूज़ है जिसके बारे में मैं आपसे बात करने वाला हूँ वो थोड़ी सी कंट्रोवर्शियल है। आपने सुना होगा आजकल गूगल के प्ले स्टोर को लेकर और इनफैक्ट एप्पल के आईओएस पे जो App Store है उसको लेकर भी काफ़ी कंट्रोवर्सी जनरेट हो रही है। लेकिन क्या आपको पता है दोस्तों, इंडिया का, इंडियन गवर्नमेंट का अपना एक App Store है। जी हाँ, इंडियन गवर्नमेंट का भी अपना एक App Store है और वहाँ पर कुछ पॉपुलर ऐप्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं। और ये जो App Store है यहाँ पर अभी सिर्फ गवर्नमेंट स्पेसिफिक ऐप्स हैं। मैं आपको अपनी स्क्रीन पर वो App Store भी दिखा देता हूँ।
ये आप देख सकते हैं apps dot M G O V dot G O V dot in. यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इंडियन गवर्नमेंट का एक तरीके से App Store है और यहाँ पर देख सकते हैं आप काफ़ी पॉपुलर ऐप्स भी अभी अवेलेबल हैं। हालांकि बहुत ज़्यादा ऐप्स नहीं है अगर आप प्ले स्टोर से कंपेयर करेंगे या आईओएस से कंपेयर करेंगे, बट हाँ आने वाले टाइम में इस App Store पर काफ़ी सारी ऐप्स आ सकती हैं, क्योंकि जो जिस तरीके से गूगल का और एप्पल का टसल चल रहा है ऐप डेवलपर्स के साथ और कंपनीज के साथ, तो बहुत ज़रूरी है कि इंडिया का कोई अपना App Store हो, और ना सिर्फ App Store हो, इनफैक्ट मुझे तो ये लगता है कि इंडिया का अपना एक ऑपरेटिंग सिस्टम भी होना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से हुआवे के साथ हुआ, एकदम से एंड्रॉयड ने उन्हें सपोर्ट बंद कर दिया, तो ऐसा कभी भी हो सकता है, क्योंकि मोस्टली फ़ोन, मोस्टली क्या सभी फ़ोन या तो एंड्रॉयड पर हैं, आईओएस पर है, हमारा नेशनल कोई एक तरीके से ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है जो कि होना चाहिए। हमारा बहुत सारा डिजिटल इंडिया की हम बात करते हैं और बहुत सारी चीज़ें हम फ़ोन से या अपने एक तरीके से मोबाइल से कर रहे होते हैं, तो ऐसे में हमारा इंडिया का एक अपना एक तरीके से आईओएस होना चाहिए, चाहे वो इतना पॉपुलर हो ना हो वो एक अलग बात है, लेकिन जिस तरीके से जीपीएस में नाविक हमने अपना एक तरीके से बना लिया और बाकी कंपनीज को उसका सपोर्ट देना पड़ा, उसी तरीके से मुझे लगता है इंडिया का अपना फ़ोन्स के लिए भी ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए, जो हमारी नेशनल सिक्योरिटी के लिए भी ज़रूरी है और हमारी नेशनल इंटीग्रिटी के लिए भी बहुत ज़रूरी है। आप मुझे ज़रूर बताइएगा आपके इसको लेकर के क्या थॉट। अगली जो टेक न्यूज़ है वो है फ़ोन लॉन्च से रिलेटेड। अक्टूबर मंथ है और इस टाइम पर बहुत सारी कंपनीज अपने फ़ोन लॉन्च करती हैं, तो अब आने वाले यानी दो हफ्ते बाद काफ़ी सारे फ़ोन लॉन्च होंगे, जिनमें 12 को मोटोरेजर का 5G version launch हो रहा है, जो इंडिया में अब लॉन्च हो रहा है, यूएस में वो पहले से ही लॉन्च हो चुका था, ये इसका सेकंड जनरेशन है। इसके अलावा थर्टीन अक्टूबर को आईफोन लॉन्च हो सकता है। यहाँ पर बड़ी न्यूज़ ये है कि हो सकता है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के हिसाब से इस बार पांच आईफोन लॉन्च हो। जी हाँ, iPhone 12 mini, iPhone 12, 12 pro, 12 pro max और फिफ्थ का क्या नाम होगा ये कहना मुश्किल है, बट हाँ कुछ ऐसे लीक्स निकल करके आए हैं कि हो सकता है इस बार पांच आईफोन लॉन्च हो और आईफोन मिनी जिनमें सबसे छोटा फ़ोन हो। और इसके अलावा तेरह को आईफोन का लॉन्च है और फोर्टीन को वन प्लस अपना एट टी लॉन्च कर रहा है। हालांकि ये पहली बार नहीं है जब इन आईफोन और वन प्लस का लॉन्च इतनी आसपास है। इससे पहले मुझे याद है सिक्स टी का आई थिंक लॉन्च था जब न्यूयॉर्क में ये लॉन्च हुआ था, तो एप्पल ने अपना जो इवेंट है वो सेम डे लॉन्च अनाउंस कर दिया था जिस दिन वन प्लस ने अपना इवेंट अनाउंस किया हुआ था, और जिसकी वजह से वन प्लस को अपना इवेंट कैंसिल करना पड़ा था और उन्हें अपना इवेंट शिफ्ट करना पड़ा था। और नेक्स्ट डे जब उन्होंने इवेंट किया था तो उन्हें काफ़ी उनको एक्सपेंसिव पड़ा था। इनफैक्ट वही एक इवेंट था वन प्लस का जहाँ पर उन्होंने काफ़ी सारी गुडीज़ जो भी अटेंडीज थे उनको दी थी, बैग्स वगैरह। तो वन प्लस और एप्पल की जो लॉन्च इवेंट हिस्ट्री है वो कुछ इस तरीके से जाती है जो बहुत अच्छी नहीं है और एक दूसरे को ये लोग टारगेट करने की कोशिश कर रहे हैं पिछले दो तीन साल से। लेकिन 8T का मैं बता दूं कोई प्रो वर्जन नहीं आएगा, ये शायद आपको पता भी हो, कंपनी के सीईओ ने कंफर्म कर दिया है। हालांकि 8T कुछ बहुत ज़्यादा एज सच एक बहुत टेक्नोलॉजी टर्म्स में या अपग्रेड के टर्म्स में बहुत कुछ ज़्यादा खास एनीवेज उसमें नहीं है। 65 watt charging, 120 hertz display के अलावा एज सच कुछ बहुत अमेजिंग टेक या फीचर यहाँ पर आता हुआ नहीं दिख रहा, सिवाय इसके कि उसमें एंड्रॉयड 11 का आपको out of the box support मिलने वाला है। इसके अलावा ये जो नई सीरीज़ आ, मैंने शुरू की है, इसमें मैं आपके लिए डेली शाम के टाइम दिन भर की टेक न्यूज़ लेकर के आऊँगा और मैं कोशिश करूँगा कि मैं वो टेक न्यूज़ लेकर के आऊँ जिनका कि आपके जीवन के ऊपर यानी आपके ऊपर डायरेक्ट इंपैक्ट है, ना कि कुछ भी रैंडम मैं इधर उधर से उठा के आपके लिए लेकर आऊँ। डेफिनेटली मैं कोशिश करूंगा और आपके पास भी अगर इस सीरीज से रिलेटेड मेरे लिए कोई सजेशन है, कोई सुझाव है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइएगा। मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।